तो आईए दोस्तों आज हम बात करते हैं डॉक्टर स्ट्रेंज दा मल्टी वर्स ओफ मैडनेस के बारे में ये मूवी बहुत ज़्यादा अच्छी थी लेकिन इस मूवी के स्टोरी को लेके बहुत लोगों को कन्फ्यूजन थी इसलिए आज मैं एक सिंपल वे में इस मूवी ली आयते हैं जिसका नाम होता है बुक ओफ विसांती लेकिन वो मौंस्टर उन लोगों को उस बुक को लेने से रोकता है और डॉक्टर स्टेंज पे हमला कर देता है जिसके कारण वो घायल हो जाते हैं तब वो अमेरिका चावेश से उसकी सक्तियां लेने लगते हैं चाव पोर्टल को खोल देती है जिससे वो एक यूनिवर्स से दूसरे यूनिवर्स में ट्रैवल कर पाए तभी वहां पे वो मौंस्टर डॉक्टर स्टेंज पे अटेक करता है जिससे उनकी मौत हो जाती है उसके बाद चावेश डर के मारे वो पोर्टल खोल देती है और डॉक् X16 अर्थ के हैं इसके बाद वो सजधच के क्रिस्टीन की साधी में जाते हैं जो की इनकी X गल्फिंट थी जिससे वो बहुत प्यार करते थे वहाँ पे वो उससे बात करते हैं और वो काफी जादा उदास भी होते हैं लेकिन तभी बाहर से आवाज आती है जिसे सुनके वो ब बहुत बड़ा सा आक्टूपस होता है और वो एक लड़की के पीछे पड़ा होता है ये लड़की कोई और नहीं बलकि वही है जिसे स्ट्रेंज ने अपने सपने में देखा था अब वो उसे बचाने के लिए जाते हैं जहां पे वांग भी आता है और वो दोनों मिलके उस आक्टूपस को मार देते हैं उसके बाद वो चावेश से पूसते हैं कि तुम यहां पे क्या कर रही हो तुमको तो मैंने अपने सपने में देखा था फिर वो बताती है कि उसके पास कुछ ऐसी ताकते हैं जिससे वो मल्टी वर्स में ट्रेवल कर सकती है और वो बुक आप वो दोनों चौक जाते हैं उसके बाद इस्ट्रेंज समझ जाते हैं कि यह सारी चीजें मल्टी वर्स को लेकर ही हैं वो समझ जाते हैं कि उनको किसकी मदद चाहिए लेकिन उस बॉड़ी को वो वहीं पे दफन कर देते हैं इसके बाद हमें वांड़ा को दिखाया जाता है जिससे मदद मांगने के लिए इस्ट्रेंज वहां जाते हैं। लेकिन वांडा मदद करने से मना कर देती है। वो कहती है कि अब उसने जादू करना छोड़ दिया है। जो कुछ भी पहले हुआ उसके कारण। तब वो दोनों आपस में बात करते हैं। लेकिन तब हमें वहां ये पता चलता है कि वांडा ही है जो चावेश को मारना चाहती है। और उससे उसकी सक्तियां लेना चाहती है। लेकिन आखिर क्यूं? होता ये है कि वांडा अपने सपने में अपने बच्चों को देखती है। इसका मतलब उसके बच्चे किसी न किसी यूनिवर्स में हैं और ये बात वो जानती है लेकिन वो यूनिवर्स में ट्रेवल नहीं कर सकती है लेकिन अमेरिका चावेस के पास वो सक्तियां है तब ही वो सोस्ती अगर वो उससे वो सक्तियां ले लेगी तो वो भी मल्टी वल्स उसमें ट्रेवल कर पाईगी और अपने बच्चों के पास जा पाईगी लेकिन इस्ट्रेंज उसे ये करने से मना कर देते हैं और वो चावेस की मदद करने के लिए कहते हैं लेकिन वहाँ पे वांडा इसकालेट विच बन जाती है और वहाँ पे हमें डार्क होल्ट बुग भ लेकिन इस कालेट विच वहाँ पे एक एक करके सब को मार देती है और वो अमेरिका चावेस तक पहुच जाती है जैसे ही वो उससे उसकी सक्तिया लेने जाती है तभी चावेस वो पोर्टल खोल देती है और वो दूसरे यूनिवर्स में जाने लगती है तभी साथ में उसक ऐसे यूनिवर्स में पहुँच जाते हैं जहाँ पर हर जगा हर्याली होती है और यहाँ पर इस कालेट विच, वांग और उनके लोगों को कैद कर लेती है उस यूनिवर्स में स्ट्रेंज की मुलाकात बौरन मॉडो से होती है जो कि उन लोगों को कॉफी पिलाता है और वो बताता है कि इस यूनिवर्स में भी डार्क होल्ड नाम की बुक है लेकिन वो दोनों फिर बेहोस हो जाते हैं क्योंकि उसने कॉफी में कुछ पिल्स मिला दी थी जब वो दोनों होस में आते हैं तो वो दोनों एक कमरे में बंद होते हैं वहाँ पे वो क्रिस्टीन को देखती है जो की इस यूनिवर्स में एक साइन्टेस्ट है और मल्टी वर्स के बारे में खोच कर रही है अब इस ट्रेंज को इलूमिनार्टी से मिलाने के लिए ले जाते हैं इलुमिनाटी में पांच लोगों का ग्रूप होता है जिनमें सेरन काटर, मिस्टर फेंटेस्टिक, प्रोफेसर एक्स, कैप्टेन मार्वल, ब्लैक बोल्ड होते हैं वो लोग स्ट्रेंज को बताते हैं कि इस यूनिवर्श का स्ट्रेंज फेंटोस को मारते वक्त मर गया था, लेकिन उसे इन्हीं लोगों ने मारा था, क्योंकि वो मल्टिवर्श को ट्रैवल करना सीख गया था इस वज़े से उस यूनिवर्स में वहाँ पे सकालेट विच डार्क होल्ड बुक की मदद से इस यूनिवर्स की वांडा के दिमाग पे काबू करती है और अमेरिका चावेश को पकड़ने के लिए भेजती है इस यूनिवर्स की वांडा यहाँ पे आती है और एक एकर के सारे Illuminati को मारती है वो पांचों को बुरी तरीके से मार देती है लेकिन चार्ल्स जेवियर उसके माइंड में चले जाते हैं और वहाँ पे वो देखते हैं कि Wanda को उसी के माइंड में कैद करके रखा गया है जैसे ही वो उसको बचाने के लिए जाते हैं पीछे से सकालेट विचाती है और उनको भी मार देती है उसके बाद Strange, चावेज और क्रिस्टीन वो तीनों वहाँ से भागते हैं और यहाँ पे हम Wanda को एक अलग रूप में देखते हैं वो लुक लाइका जॉंबीज टाइप दिखती है Strange उसको रोकने की कोसिस भी करते हैं लेकिन वो रुकती नहीं है और उनलोगों का पीछा करती रहती है वहाँ पे एक दरवाजा होता है जिसको खोलने के लिए उसी घड़ी का इस्तमाल करना पड़ेगा जो क्रिस्टीन ने Strange को दी थी Strange उस घड़ी को लगा के उस दरवाजे को खोल देते हैं अब वो बुक आफ विसांती के पास आ जाते हैं जैसे ही वो बुक को लेने जाते हैं तभी वहाँ पे वांड़ा आती है और उसको जला देती है ये देखके वो तीनों सौक डो जाते हैं उसके बाद वो अमेरिका चावेस के माइंड़ पे काबू करती हैं और वो पोर्टल खोल देती हैं Strange और क्रिस्टीन को एक दूसरी उनिवर्स में भेज देती हैं और चावेस को स्कालेट विच के पास भेजती हैं स्कालेट विच वांग के लोगों को मारती है तब वोंग बताता है ये डार्क होल्ड बुक सिर्फ एक कॉपी है इसका ओरिजनल वर्जन कहीं और है तब स्कालेट विच उसे वहां पे ले जाने के लिए कहती है और वोंग उसको वहां पे लेके जाता है वहां पे तीन बहुत बढ़े-बढ़े से डीमन होते है जो की स्कालेट विच को देखके उसके सामने जुक जाते है और उसी जगा स्कालेट विच की एक बहुत बढ़ी सी मूर्थी भी होती है स्ट्रेंज और क्रिस्टीन एक ऐसी यूनिवर्स में आते है जहां पे हर जगा पे तभाई मच रही होती है सारी बिल्डिंगे टूट रही होती है वो पूरा यूनिवर्स ही डिस्ट्रॉय होता रहता है उसके बाद वो दोनों डार्क होल्ड बुक के पास जाते हैं जहांपे उस यूनिवर्स का डॉक्टर स्ट्रेंज उस बुक को प्रोटेक्ट करता है और उस स्ट्रेंज की एक खासियत होती है उसकी तीन आखें होती है वो स्ट्रेंज से कहता है कि इस बुक को इस्तमाल करने के बहुत से साइड एफेक्ट भी है अब इन दोनों की बीच मे लड़ाई होती है जो कि बहुती ज़्यादा फणी होती है लेकिन आफ्टर ओल इस ट्रेंज उस तीन आख वाली स्टेंज को मार देता है उसके बाद उस डार्क होल्ड की मदद से वो अपनी डेड बोड़ी वाले डॉक्टर इस्टेंज को जिंदा करता है लेकिन उसके उपर बहुत सी आत्माएं हावी हो जाती है थोड़ी देर बाद वो उनको अपने काबू मिकल लेता है और वो बहुत ज़्यादा ताकतवर हो जाता है यहाँ पे क्रिस्टीन भी उन आतमाओं से डॉक्टर स्टेंज को बचाती है स्कालेट विच चावेज से उसकी सक्तियां ले रही होती है तभी वहाँ पे वो डेड बोड़ी वाला स्टेंज आता है जो की स्कालेट विच को रोकता है लेकिन वो उस पे एटेक करती है उन दोनों के बीच में लड़ाई होती है और उन तीनों डीमन से भी उसकी लड़ाई होती है लेकिन यहां पे भी वो इस ट्रेंज बहुत जादा कमजोर पड़ जाता है स्कालेट विच के सामने उसके बाद चावेज दिमाग लगाती है वो इसकालेट विच वांड़ा पे भी एटेक करती है यह चीज देखके वो दोनों बहुत जादा डर जाते हैं यह सब देखने के बाद इसकालेट विच बहुत जादा इमोशनल हो जाती है और वो वहां की सारी चीजों को तभा करने लगती है वो यह सोचती है कि उसके वहां से चले जाते हैं वो वहां का पूरा किला तभा कर देती है। इसके बाद हमें कमरताज दिखाय जाता है जहां पर चावेज ट्रेनिंग कर रही होती है। इस्ट्रेंज और वांग फिर से सारी चीजों को हैंडल करने लगते हैं और यहीं पर मूवी खतम हो जाती है। एंड क्रेडिट सीन में हमें दिखाय जाता है कि जैसे ही इस्ट्रेंज अपने बिल्डिंग से बाहर आते हैं तभी उनके सर में बहुत तेजी से दर्द होने लगता हैं और तभी वहां पर उनकी तीसरी आँग भी देखने को मिलती हैं। थांक यू फर वच्छिं थी विडियो।